Hello friends, welcome to my channel. Holi के सीज़न में dahi vade तो बनते ही हैं, लेकिन सही तरीके से dahi vade kaise banate Hain, वो अच्छे से फूले फूले होने चाहिए, सॉफ्ट होने चाहिए और जूसी होने चाहिए, बिल्कुल जैसे बाहर मिलते हैं सेम तरीके से बनाऊंगी। इसमें बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे। Secret tips and tricks Ke Saath बनाना शुरू करते हैं। हम लिए हैं यहाँ पे 100 ग्राम Urad dal है, 1/3 हम Moong dal रखे हैं। अगर आप चाहें तो दोनों की मात्रा बराबर रख सकते हैं और नहीं तो सिर्फ Urad dal से भी बना सकते हैं। अच्छे से धो करके ओवरनाइट हम फूलने के लिए छोड़ दिए हैं। अच्छे से फूल गया है। ग्राइंडर जार में रख के हम इसको पीस लेंगे। हाफ इंच अदरक का टुकड़ा, 2 हरी मिर्च रख के हम पीसे हैं। एक बाउल में हम इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और हाफ टी स्पून हल्दी। हल्दी चाहे तो आप स्किप कर सकते हैं। हाथ से यहाँ पर हम फेंटेंगे। इसमें इनो या बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे। फेंट करके एक ही डायरेक्शन में फेंटे, कम से कम 6 से 7 मिनट। जितना फेंटेंगे उतना ही हल्का होते जाएगा। तो मैं एक बाउल में एक छोटा सा बॉल रख के आपको बता रही हूँ। अच्छे से हम फेंट लिए हैं, ऊपर में बॉल्स आ गया है। अगर अच्छे से हम नहीं फेंटे रहते तो बॉल्स नीचे पेंदी में रहता। तो उसको साइड कर दिए। अब इधर हम दही को मिक्स कर लेते हैं। तो दही डाल के, दही गाढ़ी है तो थोड़ा सा पानी डाल दें, एक टीस्पून टेबल स्पून चीनी और डाल करके अच्छे से मिक्स करके साइड कर दिए हैं। अब एक बाउल में हम पानी रखेंगे जिसमें बड़ा को फ्राई करके डालेंगे। तो इसमें हम डाले हैं हाफ टी स्पून नमक और 2 पिंच hing. इसको भी अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। अब इधर चूल्हे पे रखे हैं पैन, सरसों के तेल में हम फ्राई करेंगे। तेल गर्म है और सारे बड़े को डाल करके, ज़्यादा बड़ा साइज हम नहीं रखे हैं, मीडियम साइज का है, इसको डाल दिए हैं। और ऊपर से स्पून से आप इस पर गर्म तेल को डालते रहें। तो आप देख सकते हैं बिन इनो डाले हुए बेकिंग सोडा कितना फूला फूला बना है। डार्क ब्राउन होने तक सबको फ्राई कर लिए हैं। अब इसको निकाल करके जिसमें hing और नमक डाल के हम पानी रखें उसमें डाल के आधे घंटे के लिए हम छोड़ दिए हैं फूलने के लिए। तो आप देख सकते हैं कितना स्पंजी, मैं कट करके दिखाती हूँ, अंदर से भी आप देख सकते हैं। अब इसको हम दही जो फेंट के रखे हैं चीनी डाल के उसमें डाल देंगे और डाल करके अच्छे से मिक्स कर दें। थोड़ा सा पानी बच गया है तो इसको हम फेंक देंगे। एक प्लेट में मैं सर्व कर लेती हूँ। तो dahi vade को डाल करके ऊपर से डाल देंगे chat masala, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च, तीखी कम होती है, और धनिया की चटनी हम बनाए हैं। इस जगह आप पुदीना की चटनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ऊपर से हम इमली का चटनी डालेंगे। तो धनिया की चटनी डाल करके ऊपर से इमली का चटनी डाल दें। अगर आप इमली की चटनी नहीं पसंद करते हैं तो टोमेटो केचप भी डाल के आप सर्व कर सकते हैं। तो ये मेरा चटपटी dahi bara बन के रेडी है। इसे आप होली में बनाएं या दिवाली में या फिर ऐसे भी बना के खा सकते हैं। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है त्यौहार का इंतज़ार करना है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।